नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों आजकल एक बात बहुत फैली हुई है आम जनता में, आम लोगों में कि 12 साल अगर किसी भी प्रॉपर्टी पर कब्जा रखते हैं या होल्ड रखते हैं तो आप उसके मालिक हो जाते हैं। आज की इस वीडियो में इसी बात पर चर्चा करेंगे कि आखिर किस situtation में कौन सी वो शर्तें हैं जिनको पूरा करने के बाद इस तरह का मालिकाना हक आपको मिल सकता है या किसी प्रॉपर्टी पर आप अपने मालिक होने का दावा ठोक सकते हैं। या कब्जे का मतलब है कि जिस व्यक्ति ने कब्जा कर रखा है या जिस व्यक्ति के पास उस प्रॉपर्टी की एक्चुअल पोजीशन है और वो उसका ओनर या मालिक नहीं है, तो क्या 12 साल तक लगातार कब्जा रखना किसी को मालिकाना हक दे सकता है? और अगर ये मालिकाना हक देता है तो कौन से वो कानून है, कौन से कानून के वो प्रावधान है जिसके तहत ये हक मिलता है। एक और जरूरी बात, अगर ऐसा है तो वो कौन सी रिक्वायरमेंट है जिनको पूरा करना होगा ऐसी किसी भी प्रॉपर्टी पर मालिकाना हक का दावा करने के लिए। आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक से संबंधित कानूनी प्रावधान और जजमेंट्स हम समझने वाले हैं, इसलिए वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले हम बात करेंगे कि Adverse Possession क्या होता है या Doctrine of Adverse Possession. इसी संदर्भ में आगे बढ़ते हुए हम सबसे पहले समझेंगे limitation act के सेक्शन 27 को। सेक्शन 27 क्या कहता है कि अगर किसी व्यक्ति ने किसी दूसरे की प्रॉपर्टी पर कब्जा कर रखा है और वो कब्जा हटाने के लिए प्रॉपर्टी के मालिक ने लगातार बारह, बारह वर्ष तक कोई कार्रवाई नहीं की, कोई प्रयास नहीं किया कब्जा करने वाले के खिलाफ, तो 12 वर्ष का टाइम पूरा होते ही उसका उपचार तो समाप्त होगा ही, साथ में उस प्रॉपर्टी से उसका टाइटल या अधिकार भी समाप्त हो जाता है और टाइटल मिल जाएगा उस व्यक्ति को जिसका लगातार उस पर कब्जा रहा है। इसको कहा जाता है Adverse Possession के द्वारा अधिकार की प्राप्ति। मोटी-मोटी दो बातें समझ लीजिए कि अगर आप किसी प्रॉपर्टी पर 12 साल तक कब्जा रखते, रखे हुए हैं और इन 12 वर्षों के दौरान प्रॉपर्टी के मालिक ने किसी प्रकार का दावा उस प्रॉपर्टी पर नहीं किया मालिकाना हक का, तो कब्जाधारी मालिकाना हक का दावा कर सकता है। अब बात आती है कि आखिर किन आधारों पर यह दावा किया जा सकता है। अब 12 साल पूरा होने के बाद Adverse Possession के द्वारा उसको राइट तो मिल गया, लेकिन उस राइट के लिए उसको कोर्ट से डिक्लेरेशन या प्रूफ ऑफ टाइटल लाना पड़ेगा कि yes now I am the owner of the property. अब जब यह दावा लाया जाएगा तो इस दावे को प्रूव भी करना पड़ेगा। Here we are talking about essential elements for perfection of Adverse Possession. Essential element यानी आवश्यक तत्व। अब पहला आवश्यक तत्व है कि पोजीशन लगातार होनी चाहिए, यानी कब्जा लगातार होना चाहिए बिना किसी कार्रवाई या इंटरप्शन के। सुप्रीम कोर्ट की भी गाइडलाइन है इसको लेकर, जिसमें कहा गया है कि ये कब्जा पब्लिकली होना चाहिए और असल मालिक की जानकारी में भी ये बात होनी चाहिए कि हाँ मेरी प्रॉपर्टी पर कब्जा है और कब्जाधारी जो है वो अपना क्लियर टाइटल दे रहा है कि हाँ ये प्रॉपर्टी मेरी है। बंसी वर्सेस गोविंदी के केस में माननीय सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा कहा है। Kalika Prasad and others versus Chhatrapal Singh, इसमें भी वही बात कही गई है। इन दोनों केसेस में कंटिन्यूटी, पब्लिसिटी और एडवर्सिटी की बात कही गई है। एडवर्सिटी का मतलब है कि एक्चुअल मालिक के टाइटल को डिनाई करते हुए कब्जाधारी अपना टाइटल बताते हुए कब्जा रखना रखता है कि मैं इस संपत्ति का मालिक हूं और मेरे पास ही इसका कब्जा है, और ये तीनों एलिमेंट कब्जाधारी को प्रूव करने पड़ेंगे। कालिका प्रसाद वाले केस में सरकार ने किसी को पट्टा कर दिया किसी जमीन का, और पट्टा देने से पहले ही जो प्लेंटिफ था वो उस पर काबिज था, और ऐसे ही वो लगातार 12 साल तक उस प्रॉपर्टी पर कब्जादारी रहा। लगातार 12 साल तक ना तो सरकार ने उसको हटाने का कोई प्रयास किया और ना ही जिसको दोबारा पट्टा दिया गया उसने उसको हटाने का प्रयास किया। अब बात करते हैं दूसरे एसेंशियल एलिमेंट के बारे में जो कहता है कि such possession must be without interruption. यहां इंटरप्शन का मतलब है अगर उस 12 साल की अवधि के दौरान अगर किसी भी प्रकार की कोई रुकावट की गई है तो वो कंटिन्यूटी नहीं मानी जाएगी। अगर असल मालिक ने इन 12 वर्षों के दौरान कोई भी ऐसा एक्ट किया है, कोई भी ऐसा एक्शन लिया है जिससे ये लगे कि वो आपको कब्जे से रोक रहा है या वो आपका विरोध कर रहा है, तो वो कंटिन्यू कब्जा नहीं माना जाएगा, भले ही उसको पोजीशन से नहीं हटाया गया हो, खाली इंटरप्शन भी कंटिन्यूटी को खत्म कर देगा। एक बात ध्यान रखिए, अगर इंटरप्शन 12 साल से पहले हुआ है और उस इंटरप्शन की कार्रवाई के चलते अगर 12 साल बीत गए तो वो भी इंटरप्शन ही माना जाएगा। कई बार एक शब्द सुना होगा आप लोगों ने कि टाइटल का होस्टाइलिंग नेचर होना चाहिए। अब ये क्या होता है? होस्टाइलिंग नेचर का मतलब है कब्जाधारी असल मालिक के टाइटल को डिनाई करते हुए अपने टाइटल का दावा करे तो वो होस्टाइल टाइटल होगा। एक केस का रेफरेंस लेते हैं, the general mines and quarries limited versus Shri Kartar Singh. Case था कि एक व्यक्ति किसी कंपनी का एम्प्लॉय था और उस कंपनी की तरफ से उसको रहने के लिए एक घर अलॉट कर दिया गया। कंपनी छोड़ने के बाद भी उसने उस घर को खाली नहीं किया, कंपनी को हैंडओवर नहीं किया, बल्कि वो कंटिन्यूशन में रहा और कंपनी ने उसको हटाने का भी कोई प्रयास नहीं किया। ध्यान देने वाली बात यह है कि भले ही कंपनी ने उसको हटाने का प्रयास नहीं किया, लेकिन कब्जाधारी ने यह कभी नहीं कहा कि मैं इस प्रॉपर्टी का मालिक हूं। क्योंकि अब सर्विस खत्म हो गई थी तो उसकी इस घर में रहने की कैपेसिटी केवल उस कंपनी का एम्प्लॉय होने के नाते ही थी, इसलिए ये एक इलीगल पोजीशन भी था। इलीगल पोजीशन कभी भी होस्टाइल पोजीशन नहीं कही जा सकती। और ऊपर से उसने कभी ये भी डिक्लेयर करने का प्रयास नहीं किया पब्लिकली, या डिक्लेयर नहीं कहा कि कंपनी नहीं बल्कि मैं इस घर का मालिक हूं। इलीगल पोजीशन से कभी भी टाइटल नहीं मिलता, ये बात समझ लीजिए। अब एक और जरूरी एलिमेंट है जो कहता है आउस्टर मस्ट बी there. अब ये क्या होता है?
आइए इसको भी समझते हैं। आउस्टर को हिंदी में हम बेदखली कहते हैं। वैसे तो आउस्टर का सिद्धांत को ओनर्स जो होते हैं उनके संदर्भ में लागू होता है, जहां एक ही प्रॉपर्टी के दो या दो से अधिक मालिक या स्वामी होते हैं और अगर उस प्रॉपर्टी पर कोई एक व्यक्ति एक्सक्लूसिवली कब्जे में है, मान लीजिए किसी घर के तीन मालिक हैं, दो किसी काम से देश से बाहर चले गए अपनी नौकरी के चलते या किसी और काम के, और 12 साल तक लौटकर ही नहीं आए, इस पूरे समय तीसरे व्यक्ति का घर पर कब्जा रहा, तो पहली बात तो ये होस्टाइल पोजीशन नहीं मानी जाएगी। दूसरी बात, उसने टाइटल भी डिनाई नहीं किया, इसलिए Adverse Possession भी नहीं होगा और उसको आउस्टर भी नहीं किया गया। अगर ये सभी बातें आप समझ गए हैं और आपको लगता है कि कोई ऐसी प्रॉपर्टी है जिस पर आपका 12 साल से लगातार कब्जा है, तो उस पर दावा करने के लिए जो उस प्रॉपर्टी का असल मालिक है उसको केस में डिफेंडेंट बनाते हुए उसके खिलाफ दावा लगाएं। दावा किया जाएगा कि इस प्रॉपर्टी पे मैं पिछले 12 साल से लगातार काबिज हूं और इस 12 साल की अवधि में हमें बेदखल करने की कोई भी कार्रवाई नहीं की गई और हम इसके टाइटल को लगातार निरंतर डिनाई करते आ रहे हैं, इसलिए हम इसके मालिक हो गए हैं। ये होता है suit for declaration under section 34 of specific relief act कि मैं इस संपत्ति का Adverse Possession के आधार पर मालिक हो गया हूं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को समझ आ गया होगा कि ये जो 12 साल में प्रॉपर्टी का कब्जा रखने पर किन किन बातों का ध्यान रखकर आप उस प्रॉपर्टी पर अपना मालिकाना दावा पेश कर सकते हैं, अपना मालिकाना हक कानूनी दिखा सकते हैं। फिर भी अगर कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं या फिर हमें हमारे इंस्टाग्राम या फेसबुक पेज पर इनबॉक्स कर दें। नमस्कार।